हेलो वाटसब गाईज माई नेम इस बिलाल इन इस लेक्चर विलान अबाउट फॉर्म वेलिडेशन इन जावा स्किप्ट जी हां गाईज इस लेक्चर में बात करेंगे फॉर्म वेलिडेशन की तो चलिए गाईज शुरू करते हैं करने फॉर्म आपणिडर करेंगे थे मेरे पास एक यूजर नेम फिल्ड अगर यहां पर मैं अपना अपना नेम लिखो में के अगर सिम्पल बिलाल जो है मैं पूट करता हूं और यहां पर समिट करूं तो सर यूजर नेम मस्ट भी एट क्रैक्टर अके तो पहली तो आपको यह option आती है कि यह 8 character होना चाहिए ठीक है अगर simple अगर इसको blank ही मैं submit करता हूँ तो sir please feel the field ओके और अगर मैं यहाँ पर let's say के अगर मैं 16 से above character इंटर करता हूँ तो sir username must be less than 16 character ओके तो यह भी आप लगा सकते हैं और उसके बाद अगर यहाँ पर मैं यह लिखा और उसके बाद कोई numeric value लिए देता हूँ यह special character ठीक है जैसे submit करता हूँ sir alphabetic keyword are allowed सिर्फ alphabetic keyword है वो ही allowed होगे तो यह काम हम सारा इस lecture में cover करेंगे तो मैं आता हूँ reader पर और इसको मैं करता हूँ यहाँ से close ओके तो यह demo दोर मैं ready किया था और मैं अब index प्रेंगे आता हूँ यह मेरा index file है save करता हूँ यह और 예 इंफो फाइल है इसको भी save करता हूँ यह मेरा style file इसकोर मैं save करता हूँ तो यह जो मैंने three file पहले से क्रेचिया हूँ गए तो यहां पर सबसे पहले मैं estimate ka structure क्रेच करूँम गा और यहाँ पर style.css अगर इस farm को जो मैं ने create किया ह। उसी को मैं यहां से copy कर लेता हूँ ताक़ जो हमारा timing है वो बचे, ठीक है मैं बता दूंढ़ आपको मैं इसे create कैसे किया copy करता हूं यहां से copy करने के बाद मैं आता हूं index पर और इसको merely press कर दिता हूं के दो इसको मैज सेवकरता हूं यहां पर और अगर मैं इसको यहां पर खत्म कर दो으면 तो यहां पर देखें कि हमारे पास सब से पहले मैंने यहां पर डिवक लिया था पोगए और उसके बाद मैंने एक एक उसके अंदर फार्म लिया ठीक है तो और फार्म के अंदर मैंने इन्पुट फीड लिक, बिलकुल सिंपल और उसके बाद ब्रेक और यह स्पैन, ओके, और यह है एरर मेसिज हमारे पास जो मैसिज होगा वो मैं स्पैन टैउक लिया उसके लिए, तो यह काम हम लिया, और farm events जो है मैंने clear कर रहा है मैंने पढ़ाय हुआ है इनको इसको मैंने ठीक है तो अगर आपको ये नहीं मालूं तो आप उसको watch कर सकते हैं on submit ओके तो ये क्या है वहाँ farm event है हमारा ठीक है तो यहाँ पर return करवाय हुआ है my farm को ओके ये return जो है ये बहुत जरूरी है guys लिखना आपके लिए यहाँ पर keyword क्योंकि ये जो data जैसे farm मैं submit करूंगा तो ये direct server पर नहीं बेजेगा तो आपको error show होगा वो यहाँ के error आपको show कराएगा तो अब style अगर मैं इसको save करूँ save करने के बाद open browser करूँ यहाँ पर तो अभी के लिए आपको simple याइसे दिखाई दे रहा है तो जो style है वो भी मैं यहाँ से add up कर लेता हूँ तो मैं अगर तो markal copy और यहाँ से इसको खतम करता हूँ यहाँ style मैं तो paste कर देता हूँ ठीक है save अब div को मैं style दिया इसका height width set किया bgc color दिया padding दिया ठीक है उसके बाद text ठीक है font size width अब जो text जो है यह input field की मैं कर रहाँ padding दे रहाँ 10 pixel font size जतना हो गया border radius जतना होगा ठीक है अब यह button का styling है ओके और उसके बाद यह span span को हमने color यह दिया और font size ठीक है save अब अगर refresh करूँ यहाँ पर तो आप आपको styling इसरी के से दिखाई देगा style हमारे पास वही वैसा गव ऐसा बन के आ गया अब हमने इस पे apply करना है js ठीक है तो यह काम था बिल्कुल basic ठीक है यह मैंने estimate में cover कर आए हुआ हुआ है and then guys फिर आप जैस पे आ सकते हैं ओके तो इतना काम हो गया अब हम आते हैं जैस पे तो जैस पे यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर जो है एक mean के मैं यहाँ पर एक function create करता हूँ function keyword और function का name है my fun ओके और यहाँ पर curly bracket और यहाँ पर एक variable ले रहा हूँ store के name से ओके और आप देखें मैं जैसे कर रहा हूँ आपने वैसे देखने एक document है हमारे पास में के यह बोलता है यह document हमारे पर पूरा है ठीक है और इस document के अंदर एक ID है वो क्या है text है है ना तो अब मैं वही दिखने वाला हूँ document है dot get element by ID यह उसकरूँगा उसके अंदर क्या है एक text की ID है हमारे पास ठीक है dot उसका value चाहिए मुझे ठीक है save इतना सा काम था मिनके जो भी मिनके जो भी value मैं इसमें इंटर करूँगा ना वो जाके store होगा आपके store variable के अंदर ओके जहां तक तो आपको clear होगा होगा next नीचे आता हूँ यहां पर अब मैं यहां पर condition लगाता हूँ if अगर store जो है वो equal equal to अगर हो जाता है मिनके empty के मतलब वो अब उसमें कोई value नहीं लिखी जाती तो हमें वो error शोक रहे ठीक है तो यहां पर लिकुमेंट dot get element by id अब id जो है वो हमारे पास है error message error sms ठीक है वो error sms कौन सा है वो span tag का ID ठीक है वो मैंने कहां इंटर किया है यहां पर इंटर किया है ओके और dot inner stml यह inner st stml capital ओके capital हाईगा message देना आपने sir please अगर refresh करूँ यहां पर तो आप आपको अगर मैं submit करूँ ना यहां पर तो एक चीज और आपने यहां पर एक और आपने यहां टाइप करना है return false ठीक है return false ताग अगर condition हमारे रोंग होगी तो वो हमें return करवाएगा यहां पर तो यहां में पर error आएगा यह error message आपको show होगा ओके तो यहां पर करता हूँ return false save अगर मैं refresh करूँ यहां पर और submit करूँ तो message हमें show नहीं हुआ तो यहां पर मैं देखता हूँ कि मसला क्या है तो यहां पर देखिए हमने my form लिखा हूँ और यहां पर function का नहीं किया है my form ठीक है तो यहां पर use करता हूँ my form ठीक है save अब guys अगर मैं refresh करूँ तो अब आपको यहां पर value मिलने वाला है ओके अगर मैं submit करूँ तो अभी भी value हमें नहीं मिला ओके तो हम फिर से देखते हैं अगर मैं यहां रिफ्रेश करूँ और आप मैं submit करूँ यहां पर तो आपको जो value वो दिखाई पड़ेगा ठीक है sir please fill the field ओके तो यह message आपको ऐसे show हो रहे है next अब next जो है हमने validate करना है कि अगर तो हमारी जो field है वो अगर इसमें मैं character लिखता हूँ less than 8 ग्रेटर लिखाँ तो error आए अगर मैं 16 से greater लिखाँ तो भी error आए okay तो मैं simple करता हूँ इसी condition करता हूँ copy कोपी करने के बाद यहां paste करता हूँ and फिर से paste करता हूँ safe अगर तो हमारा जो store dot length तो guys length मैंने आपको पढ़ा हुआ है ठीक है तो length क्या है इसका length find करेगा कि हाँ भी जो मैंने अगर let's say कि मैं यहां पर 4 अब मैंने 3 यहां पर लिखा है तो यह 3 कहां store हो रहा है store variable में तो store three dot length तो three length इसकी बनेंगी अगर यह length जो है वो less than हो less than हुई कितने 8 से ठीक है तो हमें वो error show करें ठीक है तो यहां पर error क्याएगा sir character character must be 8 ओके जो भी message आपको अच्छा लगया डिख दें ठीक है यहां पर ऐसे ही उसके बाद अगर तो यह जो है हमारे पास store dot length जो है dot अगर greater हो जाती है 16 से ठीक है तो यहां पर character must be less than 16 ठीक है एनिके जो character जो होना वो less than 16 से okay save okay dot आगए यहां पर save अब आपको पिरको सभी जो है वो value मिलने वाला है okay अगर मैं आप आँ यहां पर और refresh करो और सबसे पहले करो तो अभी दो field नहीं किया मैंने अगर मैं यहां पर ए कुछ भी ऐसे टाइब कर दूँ for तो यह सर character must be 8 तो value के मिले सर character must be 8 ओके अब next अगर मैं यहां पर अगर मैं से greater कर दो तो फिर तो समिट हो जाएगा फार्म आपका ठीक है और अगर यहां पर मैं 16 से भी बाफ चले जाता हूं समिट करों सब्सक्राइक्टर मस्ट भी less than 16 ओके तो 16 से काम हों ओके आब मैं कहता हूं कि अगर अगर मैं यहां पर देखो चलो बात करते हैं कि यहांHello एचव is regular expression, तो यहां पर एक variable लोगा, उसका नाम होगा My Rejects, यह, ठीक है, और यहां पर जो है, इसका जो pattern structure पने के structure आपने याद करना है, ठीक है, दो forward slash is, coma, और यहां पर जो है, यह जो power का sign है, और यह start होता है, ठीक है, इसको हम use करते है, start के लिए और ये और end करते हैं dollar sign से ठीक है इतना तो आपको जात हो जाएगा अगर मैं आपको यहाँ दिखा हूँ मैं इनके आप पहले bracket को समझ लें आप bracket क्या है यह bracket होती है हमरा पर थ्री टैब bracket होती है इसमें अभी ABC है अब ABC क्या करता है find any character between the bracket और जितने भी character है वो किसमे हो आपके इस ABC यहीं इन में सही find करके देगा आपको अगर यह power का sign आ जाए तो यहाँ पर find any character not between the brackets ओके अगर bracket के अंदर आ जाए यह sign ओके तो not अब उन में से character को सर्च नहीं करेगा अब अगर यह अगर a to z zero to nine ओके find any character between the bracket ठीक है ना तो यह तो था bracket ओके आप next जो है हमारे पास वो था हमारे पास यह कहां गया हमारे पास यह नीचे आए रहे थी यहां पर देखें डॉलर एंड जो है match and string with in at the end of it ओके और यह होता है start के लिए match and string with in at the beginning of it ओके तो यह आप नियाद रखना है इसका और जो syntax है इसका वो आपको कहा मिलेगा मैंने इसक लिखा है syntax syntax यह आपके पास ठीक है pattern ओके ओके तो यह इतना काम हमारा हो गया अब देखें यहां पर जो मैंने use करना है square bracket ओके तो मैं कहता हूँ के a से z तक ओके कोमा और 0 से 9 तक 0 से 9 तक digit हो और यह हमारे पास character हो बतलो यह ही हमारे पास आए और यहां पर use करूँगा मैं plus का sign तो plus हम आप तो use कर रहे हैं अब यह जितना value ना guys यह समझो कि हमारे पास कोई n है इनके n है हमारे पास कोई value ठीक है तो अब मैं आपको यहां दिखाता हूं देखे n plus n अब क्या है आपका यह जितना value जो भी है न यह वाला यह एन आपका n plus ओके और कहां गया match and string that contain at least one of n ओके at least one of n ओके तो खेर यह है हमारे पास n plus और आपको पता लग गया होगा इसका भी ठीक है तो अब हमने यहां पर condition लगानी है तो condition के लिए मैं यहां पर आँगा if अगर यहां पर देखें मैं use करूंगा में के यहां पर अब मैंने कॉल करना है store अब store के अंदर हम लिख रहे है ना store dot match के नेम से हमारे पास एक method है और method के match के अंदर हम किसको लिखेंगे इस variable को जिसके अंदर मैंने यह जो pattern बनाया है mean के यह regular special बनाया है इसको मैं यहां पर इंटर करूंगा इसके variable को तो variable में store आँ यहां save करता हूं save और यहां पर लिखता हूं अगर तो यह true अगर तो यह match कर जाता है pattern तो answer क्या आए हमारे पास true आए ओके और अगर नहीं आता तो else में जाओ और else में guys मैं इसकी copy करता हूं copy करने के बाद इसको यहां करता हूं paste ओके paste ठीक है save ओके तो यह हम यहां से curly bracket को उटा देते हैं ठीक है यहां से भी टा देते हैं ठीक है okay यह इसलिए कि अगर हमारे पास single हम value को print कर वारे तो हमें curly bracket की जरूरत नहीं है if condition में okay तो यह हम कहते हैं यहां पर sir alphabetic keyword are allowed sir only यहां पर only keyword ठीक है save अब अगर मैं यहां refresh करता हूं तो अब आप देखिए कि यहां पर यहां मैंने स्रीके से आप इसको validate कर सकते हैं regular expression के तो ओके तो गाइज यह था हमारे पास username को validate करने का तरीका okay तो गाइज इस lecture में इतना ही गाइज अगर आपको वीडियो चल लगए इस वीडियो को लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा थैंक्यों झाल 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 झाल